नमस्कार, हमारे YouTube channel kaushik classes में आपका स्वागत है। आज हम कक्षा बारहवीं की पुस्तक piyush pravha का अध्याय 6 लेकर आए हैं, जिसका नाम है राजस्थान के गौरव, और इसके हम महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर बताएंगे आज आपको। आपका प्रश्न नंबर 1 है कि इस धरती पर न तो केसर पैदा होती है और न ही हीरों की खाने हैं, यहाँ तो वीर जन्मते हैं। किस धरती का वर्णन किया गया है? तो इस पर आपका उत्तर होगा इसमें कि इसमें राजस्थान की धरती का वर्णन किया गया है। यहाँ देव नारायण जी, बाबा रामदेव, संत जमेश्वर, पूज्य पूज्य गोविंद गुरु महाराज सूरजमल जैसे त्यागी, तपस्वी, संत तथा वीर पुरुष पैदा हुए हैं और जिन्होंने अपनी सिद्धियों और शूरता का उपयोग कर अन्याय का प्रतिकार करने और सामाजिक समरसता की स्थापना, राष्ट्रीय स्वाधीनता, पर्यावरण संरक्षण आदि में किया है। तो ये आपका उत्तर 1 है। आपका प्रश्न नंबर 2 होगा कि सूरजमल की राष्ट्रीय भावना से संबंधित किसी एक घटना का वर्णन कीजिए। तो इसमें आपका उत्तर होगा कि सूरजमल वीर और साहसी योद्धा थे और इसी क्रम में उन्होंने रात के अंधेरे में सलावत खां की छावनी पर सिंह की तरह झपटा मारकर उसे राष्ट्रीय भावना से संबंधित शर्त तय कर आत्मसमर्पण के लिए मजबूर किया था। आपका प्रश्न नंबर 3 आएगा कि जलियांवाला बाग हत्याकांड की तुलना राजस्थान की किस घटना से की जाती है, संक्षिप्त में वर्णन कीजिए। तो आप इसमें उत्तर लिखेंगे, जलियांवाला बाग हत्याकांड की तुलना पूज्य गोविंद गुरु द्वारा वन अंचल में वनवासी बंधुओं के लिए चलाए गए स्वाधीनता आंदोलन की घटना से की जाती है, जिसे सन 1913 का मानगढ़ हत्याकांड भी कहा जाता है। ये हुआ आपका उत्तर 3। प्रश्न नंबर 4 कि मेरे जीवन का उद्देश्य पूरा हो गया है, ये वाक्य किसने कहे और उसके बाद उन्होंने क्या किया, लिखिए। इसमें आप उत्तर लिखेंगे कि ये वाक्य रामदेव ने कहे थे। वे स्वयं सिद्ध योगी वैद्यकीय चिकित्सा में पारंगत थे। उन्होंने कुष्ठ रोग, हैजा, विकलांगता आदि बीमारियों के रोगियों को रोग मुक्त करने में चमत्कार दिखाए थे और समाज सेवा करते हुए 33 वर्ष की आयु में उन्होंने समाधि ले ली थी। तो ये वाक्य बाबा रामदेव के द्वारा कहे गए हैं।
आप प्रश्न नंबर इसमें आएगा आपका पाँच कि देवनारायण जी व महाराजा सूरजमल के सामाजिक व धार्मिक महत्व को लिखिए। तो इसमें आप उत्तर लिखेंगे, देवनारायण जी ने अपने समय के अन्याय और अत्याचार को समाप्त करना ही अपने जीवन का लक्ष्य बना रखा था और देवनारायण जी आयुर्वेद व तंत्र शास्त्र के पंडित थे। उन्होंने गोबर और नीम का महत्व स्थापित किया तथा राज क्रांति द्वारा जनता को कुशासन से मुक्ति दिलाई और महाराजा सूरजमल साहसी योद्धा तथा राष्ट्रीय भावना से समर्पित थे। उन्होंने मुगल सेना को परास्त कर दिल्ली के बादशाह को आत्मसमर्पण के लिए मजबूर किया और मुगलों को पीपल का वृक्ष न काटने तथा मंदिरों का अपमान न करने व मूर्तियों को क्षति पहुंचाने के लिए सशर्त प्रतिबंधित भी किया था। तो ये उत्तर आपका पाँच होगा। आपका प्रश्न नंबर छः है कि प्रकृति व पर्यावरण संरक्षण हेतु अमृता देवी के योगदान का वर्णन कीजिए। तो इसमें उत्तर आएगा आपका कि जोधपुर के खेजडली गांव में जोधपुर के महाराजा ने सैनिकों को आज्ञा दी कि वह राज्य कार्य हेतु वृक्ष काट कर लाए और सैनिकों ने खेजडली गांव को उपयुक्त समझा क्योंकि इस गांव में प्रत्येक खेत में खेजड़ी के वृक्ष थे और सैनिक इस गांव में पेड़ काटने आ गए। जब इस गांव के की अमृता देवी को पता चला तो वह दौड़कर खेत में पहुंची और खेजड़ी के वृक्ष नहीं काटने को समझाया। इतने में ही गांव के लोगों की खबर मिल गई और वे आ भी गए और अमृता ने गांव के लोगों को प्रेरित करते हुए ये शांति से रुक कर करने को कहा, लेकिन वो नहीं माने। तब अमृता देवी ने कहा कि सिर साटे रुख रहे तो भी सस्तो जान। और इस तरह से सभी स्त्री पुरुष एक एक पेड़ के आगे खड़े हो गए और इस तरह अमृता देवी सहित तीन सौ तिरसठ लोगों ने पेड़ों की रक्षा की खातिर बलिदान दिया और इसमें उनके पति व पुत्री भी थे। तो ये आपका उत्तर छः हुआ। प्रश्न नंबर सात में पूज्य गोविंद गुरु ने वनवासियों में समाज सुधार किस प्रकार से किया? तो इसका उत्तर होगा आपका, पूज्य गोविंद गुरु ने वनवासियों को अशिक्षा, भूख, अकाल, बीमारियों, नशा, अंधविश्वास से पीड़ित देखा, तब उन्होंने वनवासी समाज की दशा सुधारने के लिए स्वच्छता, बच्चों की शिक्षा, मेहनत करना, चोरी ना करना मदिरा मांस का सेवन न करना, बेकार न करना, धर्म का दृढ़ता से पालन करना आदि बातों पर बल दिया और उन्हें भजन सत्संग द्वारा शिक्षित किया। उन्होंने विदेशी शोषणकारी शासन का विरोध भी किया तथा स्वधर्म में दृढ़ रहने आदि के भाव भी स्थापित किए। इस तरह से गोविंद से गोविंद गुरु हो गए और गोविंद गुरु ने संत सभा की स्थापना की और संत सभा के माध्यम से गोविंद गुरु ने समाज सुधार के विविध क्षेत्रों में काम किया। तो ये आपके महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो आपके पेपर में आ सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसी लगी? यदि अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, SHARE करें और चैनल को SUBSCRIBE करें। धन्यवाद।